Hello friends, welcome to JANI TALKS. तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कंप्यूटर से संबंधित बहुत ही शानदार प्रश्न जो कि आपके joa it post code 939 के लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे और अन्य सभी एग्जाम के लिए हेल्पफुल होंगे जिनमें कंप्यूटर पूछा जाता है। तो दोस्तों जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को भी अवश्य सब्सक्राइब कर दें ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले पाने के लिए। और दोस्तों joa it post code 939 से संबंधित ये हमारी 20वीं क्लास है। अगर इससे पहले की 19 क्लासेज आपने नहीं देखी हैं तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं और अपनी तैयारी को बूस्टअप कर सकते हैं। जो प्लेलिस्ट बनी हुई है, दो प्लेलिस्ट बनी हुई हैं, एक कंप्यूटर फॉर जेओ एग्ज़ाम के लिए है और एक joa it 939 exam है। तो आप दोनों प्लेलिस्ट को चेक कर लेना, वहाँ पर आपको कंप्यूटर के और जीके के भी प्रश्न मिल जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है, in programming repeating some statement is usually called. तो आपको बताना है in programming repeating some statement is usually called. तो क्या कहा जाता है प्रोग्रामिंग में किसी चीज़ को रिपीट करने के लिए क्या कहा जाता है, कौन से वर्ड का इस्तेमाल किया जाता है? Looping, control structure, compiling structure. जल्दी से बताइए कौन सा इसका आंसर सही रहने वाला है। तो दोस्तों in programming repeating some statement is usually called looping, option A जो है वो करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, dash dash a cross between human language and a programming language. आपको बताना है dash dash is a cross between human language and a programming language. Option आपके सामने है pseudo code, Java, Java virtual machine, compiler. तो जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या रहने वाला है। तो दोस्तों pseudo code is a cross between human language and a programming language, option A जो है वो सही हो जाएगा। Pseudo code is a cross between human language and a programming language. और आपको याद रखना है स्यूडो कोड जो है ये एक लैंग्वेज नहीं है। अगला प्रश्न है, floppy disk are organised as. आपको बताना है फ्लॉपी डिस्क जो है वो किस में ऑर्गेनाइज्ड होती है? Files, heads and folder, track and sector या फिर ऑल ऑफ these. तो दोस्तों फ्लॉपी डिस्क जो ऑर्गेनाइज्ड होती हैं वो होती हैं ट्रैक एंड सेक्टर में। ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा, ट्रैक एंड सेक्टर। और इसकी जो दोस्तों मैक्सिमम स्टोरेज कैपेसिटी होती है वो होती है one point four four M B. और आपको याद रखना है ये जो फ्लॉपी डिस्क होती है इसके तीन टाइप अवेलेबल हैं, एक है 3 इंच का, एक 8 इंच का, एक 5.25 इंच के, इसके तीन टाइप जो हैं वो अवेलेबल हैं। अगला प्रश्न है, a command in DOS use to set a name to a disk. तो आपको बताना है कौन सी कमांड का यूज़ किया जाता है डॉस में। डॉस की फुल फॉर्म है डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, नेम को सेट करने के लिए। ऑप्शन आपके सामने है बॉल, रैन, लेबल या फिर सी एल एस। तो दोस्तों जो Set a name, name set करने के लिए जो डॉस में कमांड इस्तेमाल की जाती है वो है लेबल। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, लेबल कमांड का यूज़ किया जाता है। और जो सी एल एस कमांड है इसका यूज़ किया जाता है दोस्तों स्क्रीन को क्लियर करने के लिए। और जो ए आर ई एन जो आर ई एन जो कमांड है इसका प्रयोग किया जाता है डॉस में दोस्तों रीनेम करने के लिए। किसी चीज़ का जो नाम है दोबारा से आपको एडिट करना है तो रीनेम का आर ई एन कमांड का इस्तेमाल किया जाता है। अगला प्रश्न है which command are automatically loaded into main memory. तो आपको बताना है कौन सी जो कमांड होती है वो ऑटोमेटिकली लोडेड हो जाती है मेन मेमोरी में। तो ऑप्शन आपके सामने है इंटरनल, एक्सटर्नल, वायरल या फिर सिचुएशनल। तो दोस्तों इनमें से जो कमांड ऑटोमेटिकली लोडेड हो जाती है वो है इंटरनल। तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, इंटरनल कमांड। दो प्रकार की कमांड होती हैं उसमें डॉस में एक्सटर्नल और इंटरनल कमांड। अगला प्रश्न है which of the following is the most popular family of S S I and M S I. तो आपको बताना है इनमें से कौन सी मोस्ट पॉपुलर फैमिली है for of sorry S S I and M S I के लिए। ऑप्शन है CMOS, C E C L, T T L या फिर डी टी एल। तो दोस्तों जो मोस्ट पॉपुलर फैमिली है वो है इनमें T T L. Option C जो है वो सही हो जाएगा। ट्रांजिस्टर, ट्रांजिस्टर लॉजिक इसका जो फुल फॉर्म हो जाएगी। और दोस्तों इसके लिए जो बेसिक गेट है टी टी एल के लिए वो है आप बेसियल जो गेट है वो है नंद, आपने पढ़ा होगा एन ए एन डी जो है ये इसके लिए बेसिक गेट है। और बात करें सीमोस की फुल फॉर्म की दोस्तों तो इसके लिए फुल फॉर्म है कम्प्लीमेंट्री मेटल ऑक्साइड सेमीकंडक्टर। ये सबसे कम दोस्तों पावर, इसके लिए सबसे कम पावर की ज़रूरत होती है। अगला प्रश्न है which logic gate used in electric motors on off control circuit and high voltage switch. तो आपको बताना है कौन से लॉजिक गेट में यूज़ किया जाता है electric motor on off control circuit high voltage switch. Option आपके सामने है, जल्दी से बताइए इसका क्या आंसर रहने वाला है। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा D T L, option C जो है वो करेक्ट हो जाएगा। और बात करें डी टी एल की, जिसकी फुल फॉर्म होती है डायोड ट्रांजिस्टर लॉजिक। अगला प्रश्न है analogue system are different from digital system because. आपको बताना है एनालॉग सिस्टम डिजिटल सिस्टम से डिफरेंट है किस कारण में। ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से बताइए। दोस्तों अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर देना। तो दोस्तों एनालॉग सिस्टम और जो डिजिटल सिस्टम है डिफरेंट है, they handle information in analogue form. तो ऑप्शन सी जो है वो सही हो जाएगा।
दोस्तों आपके लिए महत्वपूर्ण सूचना है, अगर आप J O I T post code 939 की तैयारी कर रहे हैं और अभी तक आपने Pariksha App की टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन नहीं करा है तो दोस्तों आप बढ़िया मौका एक खो रहे हैं। अगर आप Pariksha App की टेस्ट सीरीज़ को परचेज करना चाहते हैं, कूपन कोड जानी फिफ्टी यूज़ कर लेना, जिससे आपको 50% का डिस्काउंट मिल जाएगा और इससे आपको 15 से 20 बिल्कुल एग्जाम की तरह ही एग्जाम ओरिएंटेड बिल्कुल टेस्ट सीरीज़ आपको मिल जाएंगी। और उसके साथ दोस्तों सबसे बड़ा बेनिफिट आपको स्पेशल 5 स्पेशल कंप्यूटर टेस्ट भी मिल जाएंगे, जिससे आपकी तैयारी जो है वो काफ़ी अच्छी हो जाएगी और आपको लग जाएगा पता कि आपका स्कोर कितना है और आपको किस जो टॉपिक है या फिर कौन सा आपका जो वीक सेक्शन है उसमें आपको इम्प्रूवमेंट करने की आवश्यकता है। तो दोस्तों कूपन कोड जानी फिफ्टी यूज़ कर लेना। और अगर आप Pariksha App को डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। अगला प्रश्न है दोस्तों, which logic gate family dissipates the minimum power. तो दोस्तों अभी मैंने ऊपर बताया कौन सी लॉजिक फैमिली जो है वो मिनिमम पावर, मिनिमम पावर की आवश्यकता होती है, तो वो है सीमॉस। इसकी फुल फॉर्म मैंने बताई कम्प्लीमेंट्री मेटल ऑक्साइड सेमीकंडक्टर। और दोस्तों बात करें जो ई सी एल फैमिली है, ई सी एल फैमिली जो है ये सबसे फास्टेस्ट फैमिली है। ई सी एल जो फैमिली है ये सबसे फास्टेस्ट फैमिली है और इसकी फुल फॉर्म है एमीटर कपल्ड लॉजिक। अगला प्रश्न है, networks that use different technology can be connected by using. तो आपको बताना है network that use different technology can be connected by, तो किसके द्वारा कनेक्ट हुए हैं आप, किससे, किसके द्वारा वो कनेक्ट होते हैं। ऑप्शन है पैकेट, स्विचेस, ब्रिजेस या फिर राउटर्स। तो ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से बताइए। Network that use different technology can be connected by using, तो ऑप्शन इसका ऑप्शन जो सी है दोस्तों इसका सही हो जाएगा, ब्रिजेस इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, the postfix expression A plus A B plus C D asterisk can be evaluated using a. तो आपको बताना है दोस्तों इस एक्सप्रेशन का, इस एक्सप्रेशन को कैसे इवैल्यूएट किया जाता है इसका यूज़ करके। तो आपके सामने यह है डाटा स्ट्रक्चर दी हुई है, स्टैक, ट्री, क्यू और लिंक्ड लिस्ट। तो आपने बताना है इसमें इस एक्सप्रेशन को कैसे इवैल्यूएट किया जाता है। तो इसमें यूज़ किया जाता है दोस्तों स्टैक का ऑप्शन ए जो है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों ये जो स्टैक डाटा स्ट्रक्चर है इसको लास्ट इन फर्स्ट आउट के नाम से भी जाना जाता है, यानी कि लिफो के नाम से भी जाना जाता है, लास्ट इन और फर्स्ट आउट के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न है, the branch logic that provides makes making capabilities in the control unit is known as. तो आपको बताना है control transfer, conditional transfer, unconditional transfer या फिर none of the above. The branch logic that provides making capabilities in the control unit is known as control transfer. Option इसका ए जो है वो सही हो जाएगा, कंट्रोल ट्रांसफर। अगला प्रश्न है, a binary search tree is a binary tree.
ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा। ऑप्शन ए है all items in the left sub tree are less than root, all items in the right sub tree are greater than और equal to the root, each sub tree is itself a binary search tree, या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो दोस्तों इसका आंसर होगा all of the above. Option D जो है वो करेक्ट हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है which of the following language is more suited to a structured program. तो आपको बताना है जो कौन सी लैंग्वेज है वो मोर सूटेड है स्ट्रक्चर्ड प्रोग्राम के लिए। ऑप्शन आपके सामने है, जल्दी से बताइए। तो दोस्तों more suited to a structured program वो है पास्कल लैंग्वेज, ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा। और ये दोस्तों 1970 में इन्वेंट करी गई थी निकोल्स बिर्थ के द्वारा। और फोर्ट्रैन जो है दोस्तों ये 1957 में जॉन डब्ल्यू बेकस के द्वारा आईबीएम के सौजन्य से बनाई गई थी और इसकी फुल फॉर्म है फॉर्मूला ट्रांसलेशन। अगला है दोस्तों जो पास्कल लैंग्वेज है इसका यूज़ किया जाता है दोस्तों एजुकेशन, इसकी जो एप्लीकेशन है वो है एजुकेशन एरिया में। अगला प्रश्न है a computer assisted method for the recording and analysing of existing और हाइपोथेटिकल सिस्टम is, क्या कहा जाता है? Data transmission, data flow, data capture या फिर डाटा प्रोसेसिंग। तो दोस्तों a computer assisted method for the recording and analysing of existing और hypothetical system is data flow. Option B जो है वो सही हो जाएगा, डाटा फ्लो इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है प्रश्न, what difference does the fifth generation computer have from other generation computer. तो आपको बताना है क्या डिफरेंस है। What difference does the fifth generation computer have from the other generation computer? Technological advancement, scientific code, object oriented programming या फिर ऑल ऑफ द अबव। दोस्तों डिफरेंस है, जो मेन डिफरेंस है वो है technology advancement, option A correct हो जाएगा। अगला प्रश्न है which of the following computer language is used for artificial intelligence. तो आपको बताना है इनमें से कौन सी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का यूज़ किया जाता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए। तो दोस्तों आर्टिफिशियल जो इंटेलिजेंस है उसके लिए यूज़ किया जाता है जो प्रोलॉग लैंग्वेज है उसका यूज़ किया जाता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए। ऑप्शन जो बी है वो सही हो जाएगा। और दोस्तों फादर ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कहा जाता है जॉन मैकार्थी को। वो जो प्रोलॉग आपकी जो अस्तित्व में आई थी ये आई थी 1972 के अराउंड। अगला प्रश्न है the tracks on a disc which can be accessed without repositioning the R and W heads is. तो आपको बताना है ऑप्शन है सरफेस, सिलेंडर, क्लस्टर या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो दोस्तों the tracks on a disc which can be accessed without repositioning the R and W heads is सिलेंडर। ऑप्शन इसका जो बी है करेक्ट हो जाएगा, सिलेंडर इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला है which of the following is the one S complement of ten. तो आपको बताना है वन एस कॉम्प्लीमेंट कौन सा है टेन का। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा वन। अगला प्रश्न है which type of system puts the user into direct conversation with the computer through a keyboard. तो आपको बताना है दोस्तों, आप कमेंट करके अवश्य बताना जो नेक्स्ट जो वीडियो है वो कौन से टॉपिक पर बनाई जाए या फिर मिक्स्ड क्वेश्चन रखें या फिर किसी स्पेसिफिक टॉपिक पर वीडियो बनाए जाएं, जल्दी से कमेंट कर देना। दोस्तों which type of system puts the user into direct conversation with the computer through a keyboard, इसका जो ऑप्शन हो जाएगा interactive computer system, option B correct हो जाएगा। अगला प्रश्न है the term referring to evacuating the content of some part of the machine is known as. तो दोस्तों the term referring to a evacuating the content of some part of the machine is known as dump. Option A इसका करेक्ट हो जाएगा डंप। अगला है a single packet on a data link layer is known as. Option आपके सामने है पाथ, फ्रेम, ब्लॉक या फिर ग्रुप। तो दोस्तों a single packet packet on a data link is known as frame, option B जो है वो सही हो जाएगा। आप बताएं मुझे दोस्तों वैसा ही मॉडल में कितनी लेयर्स होती हैं और उनके नाम भी पूरे सीक्वेंस में कमेंट करके बताएं। अगला प्रश्न है the process of communicating with a file from a terminal is. दोस्तों the process of communicating with a file from a terminal is, option आपके सामने है, जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या रहने वाला है। The process of communicating with a file from a terminal is interrogation, option B correct हो जाएगा इंटेरोगेशन। अगला प्रश्न है which computer has been design to be as a compact as possible. Option है mini computer, super computer, micro computer या फिर मेन फ्रेम कंप्यूटर। तो दोस्तों micro computer has been design to be to be as compact as possible, option C इसका सही हो जाएगा माइक्रो कंप्यूटर। दोस्तों आप कमेंट करके बताएं फर्स्ट माइक्रो कंप्यूटर कौन सा था, पहला सबसे पहला जो माइक्रो कंप्यूटर बना था वे कौन सा था। अगला प्रश्न है which method is use to connect a remote computer. Option है डिवाइस, डायलअप, डायग्नोस्टिक या फिर लॉजिक सर्किट। तो दोस्तों dial up method is use to connect a remote computer, तो ऑप्शन इसका जो बी है वो सही हो जाएगा डायलअप। तो अगर दोस्तों आप इसकी पीडीएफ चाहते हैं, इस वीडियो की पीडीएफ चाहते हैं तो आप जो डिस्क्रिप्शन है वहां पर आपको Telegram Channel का लिंक दिया हुआ है, Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना, वहां पर आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। तो दोस्तों यही था आज की वीडियो में। Thanks for watching, God bless you all.